special coverage news अब सिर्फ खबर।
अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद ने कुछ फर्जी बाबाओं की सूची जारी की। इस सूची में चक्रपाणी महाराज और आचार्य प्रमोद कृष्णम का नाम रखा गया। हालाँकि इस सूची पर कई सवाल पहले भी खड़े हो चुके हैं। पहले भी इन्होंने एक दर्जन बाबाओं की सूची जारी की, जिसका कि आज तक कोई असर नहीं हुआ। तो इस समय हमारे साथ मौजूद हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम। पूछते हैं उनसे कि फर्जी बाबाओं की सूची से आप आहत हैं या प्रसन्न। आचार्य जी नमस्कार, प्रणाम। आज अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद ने एक सूची जारी की है, जानकारी आपको मिल चुकी होगी, क्या कहेंगे उस सूची पर?
देखिए, मुझे तो सूची नहीं मिली है। हाँ, मीडिया वालों ने मुझे बताया है। आ, मैं इस पे आभार व्यक्त करना चाहता हूँ अखाड़ा परिषद का कि उन्होंने बड़ी कृपा की है। और नरेंद्र गिरी जी का मैं पूरे आजन्म मतलब जीवन भर ऋणी रहूँगा कि उन्होंने इतना सम्मान हमें दिया है।
जी।
आ, मगर एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि इन्होंने अभी श्री श्री रविशंकर जी को भी फर्जी कहा था
जी।
और आज स्वामी चक्रपाणी जी को कहा है।
जी।
मुझे चार साल से बड़ी अच्छी अच्छी गालियाँ मिल रही हैं।
जी।
एक गाली आज मिल गई, कोई बात नहीं। <clears throat> मगर एक सवाल ये है कि क्या सरकार से सवाल पूछना गुनाह है?
जी।
ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं सरकार से जब पूछता हूँ कि तुमने मंदिर बनाने का वादा किया था, क्यों नहीं बनाया, तो मैं पापी हो जाता हूँ, गुनाहगार हो जाता हूँ, राक्षस हो जाता हूँ, फर्जी हो जाता हूँ।
जी।
मैं सवाल पूछता हूँ कि भाई जिस प्रदेश का मुख्यमंत्री योगी हो, देश का प्रधानमंत्री मोदी हो, और आपने वादा किया था, आपने कहा था कि हमारी सरकार पूर्ण बहुमत में आएगी तो हम मंदिर संसद में प्रस्ताव ला के बनाएँगे। आपने ये नहीं कहा था कि सुप्रीम कोर्ट में फैसला होके बनेगा।
जी।
आप राम को भूल गए। आपने कहा था कि जब हमारी सरकार बनेगी तो हम गंगा को साफ करेंगे। आप गंगा को भूल गए। गंगा चार साल में चार इंच साफ नहीं हुई। गाय के काटने पे प्रतिबंध लगेगा, राष्ट्रीय कानून आएगा, आप गाय को भूल गए।
जी।
370 को भूल गए।
जी।
जब जो भगवान राम को भूल गए, गंगा को भूल गए, गाय को भूल गए, वो आचार्य प्रमोद कृष्णम को माफ कहाँ करेंगे?
अब इन्हें आचार्य प्रमोद कृष्णम कल्कि धाम बनाना चाहते हैं संभल में, जहाँ भगवान का अवतार हुआ, होना वाला है, होगा।
जी। हम्म। हम्म।
पुराण में लिखा है, संभल ग्राम मुखस्य ब्राह्मणस्य महात्मना भवने विष्णु यशस्य कल्कि प्रादुर्भविष्यति।
जी।
संभल नामक स्थान पर विष्णु यश नामक ब्राह्मण के यहाँ भगवान का पूर्ण अवतार कल्कि के रूप में अवतरित होगा।
जी। जी।
संभल मेंशन है पुराण में, श्रीमद् भागवत में मेंशन है। तो उस संभल में भगवान के अवतार से पूर्व उनका धाम बनाना चाहता हूं मैं, वो भी अपनी जमीन पर, वो भी अपने आश्रम के भीतर मंदिर बनाना चाहता हूं भगवान का।
जी जी। जी। जी।
ये योगी जी की सरकार जो धर्म के नाम पे बनी है उस पे पाबंदी लगा दी।
एम
क्या, क्या मंदिर बनाना गुनाह है?
जी।
आचार्य प्रमोद कृष्णम गलत हैं, कारण तो बताओगे।
जी जी।
तो क्या मंदिर बनाना गुनाह है? अपनी भूमि पर मंदिर बनाना गुनाह है?
जी।
क्या भगवान श्री राम का मंदिर अयोध्या में बनने की बात करना गुनाह है?
जी।
क्या सवाल पूछना गुनाह है?
जी।
अब अगर ये गुनाह है तो मैं गुनाहगार हूं।
जी।
गोरखपुर में आप चुनाव हारे,
जी।
अरे भाई गोरखपुर में चुनाव मैंने थोड़ी हरवा दिया आपको।
जी।
गोरखपुर में चुनाव तो आप इसलिए हारे क्योंकि आप अहंकार में चूर हो गए थे।
जी।
अब चुनाव आप गोरखपुर हार गए तो आप बौखला गए।
जी। जी।
आपने अखाड़ा परिषद, क्योंकि अखाड़ा परिषद आपके टुकड़ों पे पल रही है।
नहीं नहीं गुरुजी, एक सवाल यहाँ ये बनता है, क्या अखाड़ा परिषद में आप रजिस्टर्ड थे?
नहीं, अखाड़ा परिषद को मैंने कभी दरख्वास्त ही नहीं दी। मैं अखाड़ा परिषद में, मैं दसनाम सन्यासी थोड़ा ही हूँ, भगवा सन्यासी थोड़ा ही हूँ जो मैं अखाड़े में जाऊंगा।
जी।
मैंने तो अखाड़ा परिषद में कभी एप्लीकेशन नहीं दी कि मुझे।
जब आप जब आप अखाड़ा परिषद के संत नहीं हैं तो इन्हें किसी संत को फर्जी करार देने का अधिकार किसने दिया?
भाई श्री श्री रविशंकर भी अखाड़ा परिषद के नहीं है, स्वामी चक्रपाणि भी अखाड़ा परिषद से नहीं है।
जी। जी।
अखाड़ा परिषद से जो संत हैं उनकी कुछ योग्यताएं हैं, उसमें उन्हें भांग पीना जरूरी है, उन्हें सुल्फा पीना जरूरी है, उन्हें झूठ बोलना जरूरी है, उन्हें गंदा रहना जरूरी है, उन्हें धर्म के नाम पर जो पैसा आता है कुंभ में उसे खाना जरूरी है।
जी। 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 जी।
पैसा लेके महामंडलेश्वर बनाने का काम कौन कर रहा है? ये कर रहे हैं। सचिन दत्ता जो प्रॉपर्टी डीलर थे,
जी।
उनसे दो करोड़ रुपया लिया गया।
नहीं, उस समय दो बनाए गए महामंडलेश्वर, एक सचिन दत्ता, एक
राधे माँ।
साध्वी राधे माँ, तो उन दोनों के प्रकरण में क्या हुआ?
देखिए, राधे माँ से भी करोड़ों रुपया लिया गया, सचिन दत्ता से करोड़ों रुपया लिया गया। किसने लिया? आचार्य प्रमोद कृष्णम ने नहीं लिया, भारत साधु समाज ने नहीं लिया,
नहीं तो फर्जी बा ये जो लिस्ट जारी हो रही है तो कहीं इसीलिए तो नहीं हो रही है कि ये फर्जी बाबा पैसे लेके।
अखाड़ा परिषद ने लिया ना, और इन्हीं नरेंद्र गिरी जी ने लिया।
जी।
इन्हीं नरेंद्र गिरी जी ने पैसा लिया अपने चेलों की मार्फत और पैसा लेके उन्हें महामंडलेश्वर बना दिया।
जी।
जब मीडिया ने सवाल उठाए तो उन्हें बर्खास्त कर दिया।
जी।
अरे भाई, जितना बड़ा गुनाह उनका नहीं है, वो तो हर आदमी चाहता मैं सम्मानित हो जाऊं।
जी।
उनका पैसा तुमने वापस नहीं किया और वो पैसा कहाँ गया, इस पे जांच होनी चाहिए।
जी।
तो जो अखाड़ा परिषद के महात्मा हैं उनकी तो जांच नहीं करते क्योंकि खुद शामिल हैं। हैं? अब आचार्य प्रमोद कृष्णम ने तो आपसे कहा नहीं आप महामंडलेश्वर मुझे बनाओ, मैं क्योंकि मेरे पास तो पैसा है नहीं, महामंडलेश्वर बनने के लिए करोड़ों रुपया दिया जाता है, तो मैं क्यों महामंडलेश्वर बनूं, मैं क्यों भगवा सन्यासी बनूं? संत होने के लिए सत्य की आवश्यकता है, साधना की आवश्यकता है, सच बोलने की आवश्यकता है, सच को स्वीकार करने की आवश्यकता है। साधु होना वैराग्य का विषय है, अखाड़ा परिषद का विषय नहीं है। अखाड़ा परिषद होता कौन है कि किसी को ये कह दे?
जी।
अखाड़ा परिषद अपने गिरेबान में झांके, हमें अखाड़ा परिषद की जरूरत नहीं है। अखाड़ा परिषद अगर हिसाब देना चाहता है तो करोड़ों रुपए का दे जो सरकार से लेता है।
जी।
कुंभ के नाम पे पैसा लिया जाता है और व्यवस्था कुछ नहीं देते, साधुओं की कोई व्यवस्था नहीं करते, साधु दर दर मारे फिरते रहते हैं।
जी। जी।
ये पांच छह लोग उस पैसे को गड़प कर जाते हैं।
जी।
अखाड़ा परिषद उसका हिसाब दे, अखाड़ा परिषद हिसाब दे, बताए कि कितने अखाड़ा परिषद में ऐसे संत हैं जिन पे एफआईआर दर्ज है, कितने अखाड़ा परिषद के संतों पर अपने चेलों के यौन शोषण के मुकदमे दर्ज हैं, कितने संत ऐसे हैं अखाड़ा परिषद में साधु जो भांग, सुल्फा, चरस, गांजा पी के पड़े रहते हैं।
जी।
कितने ऐसे अखाड़ा परिषद के साधु हैं, उनकी सूची जारी करें जो जो व्यभिचार में लिप्त हैं। कितने ऐसे अखाड़ा परिषद से जुड़े हुए साधु हैं जिनके ऊपर पुलिस के मुकदमे दर्ज हैं।
जी।
आचार्य प्रमोद कृष्णम की जांच कराओ, चार साल से लगे हुए हो। मेरा तो जीवन कोरा कागज है, मेरी जिंदगी कोरा कागज है। मैं जिस गांव में पैदा हुआ उसी में कल्कि मठ है।
जी।
सारे शंकराचार्यों ने, जगतगुरु रामानंदाचार्य, जगतगुरु रामानुजाचार्यों ने मिल करके कल्कि पीठ की स्थापना की।
क्या उस समय पीठी के जब आपने स्थापना की है तो उस समय अखाड़ा परिषद से भी कोई साथ रहा है?
अखाड़ा परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष महंत ज्ञानदास जी उसमें कल्कि पीठ की स्थापना में शामिल थे। कल्कि पीठाधीश्वर
फिर जब आपका फर्जी करार दिया जा रहा है और उस समय के मौजूदा अध्यक्ष जब आपके प्रोग्राम में शामिल होते हैं तो इस बकझक को समझ में नहीं आ रहा।
नहीं, वो है नहीं। मैं तो अखिल भारतीय संत समिति का सात वर्ष अध्यक्ष रहा हूँ, सात साल उत्तर भारत का अध्यक्ष रहा हूँ। सवाल वो नहीं है, वो सवाल ही नहीं है। सवाल सिर्फ एक है कि मैं सरकार का गुणगान नहीं करता, मैं सरकार से सवाल पूछता हूँ। मैं योगी जी से अपने जीवन की भीख नहीं माँगता, मैं उनसे अपनी दया, अपना गिड़गिड़ाता नहीं योगी जी से। योगी जी अगर ठीक काम करेंगे तो दोबारा सरकार बन जाएगी, लेकिन उनका सबूत दे दिया, उनका रिजल्ट दे दिया, परिणाम आ गया गोरखपुर में। अब करोड़ों रुपया सरकार को देना है अखाड़ा परिषद को, क्योंकि कुंभ आ रहा प्रयाग में। अब उस कुंभ में चल रहा जो उसका तैयारी चल रही है, चल रहा है कुंभ, कुंभ में जो पैसा दिया और जो लिया गया उसमें घालमेल होना, घपला होना है। तो ये अखाड़ा परिषद के जितने साधु हैं इनमें कुछ को छोड़ दो, बाकी सब व्यभिचार में, दुराचार में लिप्त हैं, धर्म के नाम पे धंधा कर रहे हैं। जो चूरन बेच रहा है, चटनी बेच रहा है, च्यवनप्राश बेच रहा है, हजारों करोड़ के व्यापार में लिप्त है, उसे तो फर्जी नहीं कहते हैं। ये, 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 ये जो इनके खिलाफ बोलता है, जो इनकी माला नहीं जपता, उसे फर्जी कहते हैं। भाई हमें तो तुम चार साल से गाली दे रहे हो। इस देश के किसी भी नेशनल चैनल पर जितने इनके प्रवक्ता हैं सब मुझे ही तो गाली दे रहे हैं। एक पत्थर और तुमने मार दिया तो क्या हो गया, और दो गाली। भाई आपकी सरकार है, आप गाली दो, गोली चलाओ हम पर, हमला कराओ, हमें मिटा दो, लेकिन माफ करना इस देश की एकता के लिए और धर्म का ध्वज लेके मैं ऐसे ही चलता रहूंगा। मैं, मुझे इनकी कोई दरकार थोड़ी है, अखाड़ा परिषद की मुझे जरूरत थोड़ी है।
ये गालियाँ आपको इसलिए तो नहीं दी जाती हैं कि पूरे संत समाज से शायद एक या दो संत आप जैसे होंगे जो congress से बात करते हैं या congress से संबंध है। क्या गालियों का मेन कारण ये तो नहीं है?
देखिए, पहली बात तो congress से संबंध होना कोई पाप नहीं है। साठ सत्तर साल इस देश को congress ने चलाया।
क्यों साधु महात्मा सब भाजपा के समर्थन में हैं तो आप अकेले संत क्यों जाते हो congress के साथ?
नहीं, ये इनसे पूछो तुम्हें मैं क्यों खलता हूं।
नहीं, तो ये आपसे भी तो पूछा जा सकता है, जब सब संत समाज चला जाता है congress के साथ, भा-, भाजपा के साथ, तो आप अकेले congress के साथ जाके प्रयास करते क्यों हैं? संत समाज तो भाजपा राम मंदिर उन संतों को लेके बनाने जा रही है और बार बार कह रही है कि हम मंदिर बनाएंगे।
देखिए, मैं ऐसा मानता हूं कि congress के नेताओं ने इस देश के लिए बलिदान दिया है। इंदिरा गांधी का बलिदान हुआ, राजीव गांधी का बलिदान हुआ, महात्मा गांधी का बलिदान हुआ। तो congress पार्टी से संबंध रखना कोई गुनाह है क्या? और अगर गुनाह है तो तो मैं गुनाहगार हूं, लेकिन मैं congress का भी प्रवक्ता नहीं हूं, मैं congress का भी सदस्य नहीं हूं। दस साल इस देश में congress ने अभी हुकूमत की, डॉक्टर मनमोहन सिंह प्राइम मिनिस्टर थे, मैंने उनसे भी सवाल किए, भाई गौवध पर राष्ट्रीय कानून लाओ, जंतर मंतर पर धरना किया, गाय का, गंगा का आंदोलन किया, राष्ट्रीय संयोजक रहा मैं उसका आंदोलन का। तो सवाल पूछना क्या, अब बड़ी मजेदार बात है, अगर bjp से ये कहो कि भाई मंदिर क्यों नहीं बनाते, कल तक योगी जी कहते हैं कि हम मंदिर बनाएंगे, आज कहते हैं सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया वही ठीक है। अरे जनता से माफी मांगो, आपने तो ये कहा था कि हम पूर्ण बहुमत में आ गए तो संसद में प्रस्ताव ला के सोमनाथ की तर्ज पे मंदिर बनाएंगे।
तो आपने झूठ बोला जनता से। आपने कहा था गंगा साफ करेंगे, आपने कहा था काला धन लाएंगे, आपने कहा था गौवध पे राष्ट्रीय कानून लाएंगे, कुछ तो करते नहीं, कुछ नहीं करते।
नहीं नहीं
अब जो सवाल करता है तो कहते हैं आप देशद्रोही हैं, कभी कहते हैं आप पाकिस्तानी हैं, कभी कहते हैं आप मौलाना हैं। अब मुझे एक बात बताओ, अखिलेश यादव को पांच साल चीफ मिनिस्टर रहे, वो किन के बेटे हैं?
जी।
मुलायम सिंह यादव के।
जी।
वो औरंगजेब हैं, वो मुसलमान हैं, वो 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 वो
तो अभी तो इनका अभी तो इनका एक नारा था कि ये सांप चचूदर का गठबंधन है तो सांप ने एक सीट खाली एक सचूदर ने खाली क्या?
नहीं, सांप छछूंदर की तो छोड़ दो। योगी जी ने कहा अखिलेश यादव को कि औरंगजेब हैं ये, औरंगजेब बताया। आचार्य प्रमोद कृष्णम इनसे सवाल करते हैं तो मैं पापी हो गया। इन्हें तो नरेश अग्रवाल अच्छे लगते हैं, जो कल तक कह रहे थे भाई राम और विष्णु की तुलना कर रहे थे कि विष्णु बिस्की में विष्णु बसे, रम में रमते राम। तो आ, आज इन्हें अच्छे लगे। ठीक है, कल तक वो राक्षस थे, नरेश अग्रवाल जी कल तक राक्षस थे। इन्हें मंदिर बनाने वाला महात्मा तो पापी लग रहा है, हैं, जो मंदिर बनाना चाहता है उसके मंदिर को रोक रहे हैं ये ये मंदिर रोक रहे हैं, मैं मंदिर बनाना चाहता हूं।
जी।
फैसला देश की जनता करे, करोड़ों हिंदू करें, देश के संत करें।
जी जी।
मैं कल्कि धाम का मंदिर बनाना चाहता हूं, कल्कि धाम के भीतर मंदिर बनाना चाहता हूं।
जी।
तो मैं असली हूं या ये जो मंदिर रोक रहे हैं? भगवान श्री राम का मंदिर बनना चाहिए, ये मैं कह रहा हूं, और वहीं बनाओ, तुमने वादा किया था। मैं ये सवाल कर रहा हूं, तो मैं असली हूं या ये? ये कहते नहीं साहब सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगा। अरे सुप्रीम कोर्ट जो फैसला करेगा उसे तो सब मानेंगे। तुमने ये कहा था कि हम संसद में प्रस्ताव लाएंगे, तीन तलाक पे तो बिल लाते हो, राम मंदिर पे बिल नहीं लाते, तीन तलाक का प्रस्ताव तो लाते हो।
जी। जी। जी जी।
मुसलमानों को गाली देने में तुम बहुत बड़ा अपना काम समझते हो। जो सच बोलेगा उसकी गर्दन काटने के लिए ये तैयार हैं, जो सच बोलेगा उसे बदनाम करना चाहते हैं। अखाड़ा परिषद ने जो ये गाली हमें दी है, ये हमें नहीं दी, धर्म को गाली दी है।
इस गाली से आप कितना आहत हैं, कितना अपने को व्यथित मान रहे हैं, या इस गाली से जैसे चार साल से गालियां खा रहे हैं तो एक गाली और प्लस में मान रहे हैं?
देखिए, नरेंद्र गिरी जी ने जो हमारे बारे में कहा है, तो मैं तो समझता हूँ भगवान उन्हें स्वस्थ रखे, उन्हें दीर्घायु करे और वो ऐसे ही हमें गालियां दें, हम सबको क्षमा कर देंगे, क्योंकि भगवान विष्णु के दस अवतार, दस होने वह हैं धरती पे, नौ अवतार हो चुके हैं, दसवां अवतार श्री कल्कि के रूप में संभल में होगा। श्री कल्कि पीठाधीश्वर के रूप में मैं गाली खाने का काम कर रहा हूँ, ये और गाली दें, भगवान करे शिशुपाल की तरह निन्यानवे गाली दें, जब स्वामी गाली देंगे तो परमात्मा अपने आप इनका विध्वंस कर देगा, मुझे करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
2019 तैयार है, 2019 का चुनाव बिल्कुल तत्पर है, कभी भी घोषणा हो सकती है। आपके हिसाब से दो सीटें उत्तर प्रदेश में इनकी अहम सीट तो गोरखपुर हार ही चुके हैं और फूलपुर भी हारे हैं, क्या कहेंगे इस सब?
श्री कल्कि धाम पर पाबंदी लगाने और राम मंदिर ना बनाने का परिणाम गोरखपुर आ गया।
जी।
उन्नीस में वही हश्र होगा जो गोरखपुर में हुआ है। अहंकार परमात्मा को अच्छा नहीं लगता। ये लोग अपने आप को भगवान समझने लगे हैं। इनके कैबिनेट मिनिस्टर ने कहा कि मुलायम सिंह रावण है, शिवपाल कुंभकर्ण है, मायावती शूर्पणखा है।
जी।
और इन्होंने कहा, नंदी जी ने कहा कि मोदी भगवान राम के अवतार हैं, योगी जी हनुमान हैं। तो ये अपने आप को भगवान समझने लगे। इनका वो हाल, मैं तो भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि इन्हें माफ कर दे, क्योंकि इन्हें नरक में भी जगह नहीं मिलेगी। जो खुद को भगवान समझने लगता है उसको कोई जगह नहीं मिलती, वो सबसे बड़ा पापी है। अहंकार को कभी परमात्मा क्षमा नहीं करता, अहंकारी को क्षमा नहीं करता। मैं तो हाथ जोड़ के बहुत बड़ा आभार व्यक्त करता हूं अखाड़ा परिषद का कि ये गाली उन्होंने आज क्यों दी, ये तो मुझे पहले से देनी चाहिए थी, क्योंकि bjp तो चाहती है कि मुझे गाली दें, लेकिन धर्म का थोड़ा लिहाज रखें, कल की पीठ का लिहाज रखें और अखिल भारतीय संत समिति का लिहाज रखें, जिसका सात वर्ष में उत्तर भारत का अध्यक्ष रहा हूँ। और स्वामी चक्रपाणी जी का भी जो उसमें नाम लिया है, ये पूरा उनसे दुश्मनी निकाल रहे हैं, क्योंकि वो भी बयान देते रहते हैं इनके खिलाफ थोड़ा थोड़ा। स्वामी
मैं एक, एक सवाल और छोटा सा पूछूँगा। आया लगभग छह या सात महीने पहले एक सूची जारी हुई, उसमें आपका नाम नहीं था, लेकिन गोरखपुर हारने के तुरंत बाद नाम आना, क्या कहेंगे?
<laughs> ये तो योगी जी बताएंगे या नरेंद्र गिरी जी बताएंगे। योगी जी मुख्यमंत्री हैं और सरकार से कई सौ करोड़ रुपए आना है अखाड़ा परिषद को, तो योगी जी जो कहेंगे ये वो करेंगे। अगर योगी जी ये कह देंगे कि आप मोदी जी को फर्जी कह दो, तो ये अखाड़ा परिषद मोदी जी को फर्जी कह देगा।
योगी जी के कामकाज से आप क्या कहेंगे? एक साल से मुख्यमंत्री, एक साल हो गई।
देखिए, योगी जी संत हैं, महात्मा हैं, सन्यासी हैं, कोशिश कर रहे हैं कि ठीक रहे सब, मगर थोड़ा दम्भी हैं, अहंकारी हैं, तो उनसे मैं इतना ही कहूँगा कि वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और गोरखपुर की हार से परेशान ना हों, थोड़ी विनम्रता लाएं। दम्भ और अहंकार साधु को शोभा नहीं देता है। दुश्मनी जिनसे है उनसे भी, उन्हें भी अपने गले लगाएं और प्रदेश में ये ना कहें कि मैं हिंदू हूँ। वो कौन कह रहा तुम मुसलमान हो, कौन कह रहा तुम हिंदू नहीं हो? योगी जी एक साधु हैं, कोई कह रहा कि तुम हिंदू नहीं हो? आचार्य प्रमोद कृष्णम को bjp वाले कहते हैं जी तुम तो मुसलमानों के बड़े पक्ष लेते हो। मैं मुसलमानों का पक्ष नहीं लेता, मैं हिंदुस्तान के हर इंसान का पक्ष लेता हूँ। हिंदुस्तान का हर इंसान, हिंदुस्तान का हर हर एक आदमी मुझे लगता है कि ये देशभक्त है, तुम्हें गद्दार लगता होगा। मुझे कोई आदमी नहीं मिला हिंदुस्तान में जो देश से गद्दारी करता हो, मैं सबका सम्मान करता हूँ। तो योगी जी का ये कहना मैं हिंदू हूँ या मैं ईद नहीं मनाऊंगा, अरे कौन कह रहा है तुम ईद मनाओ? कौन कह रहा है? क्या हम किसी मुसल मौलाना से कहेंगे कि तुम नवरात्र का व्रत रखो? अरे उनका अकीदा उन्हें मुबारक, हमारी आस्था हमें मुबारक। ये देश तभी चलेगा। योगी जी से मेरा इतना ही निवेदन है कि सबको गले लगाएं। हम हम भी, हमसे भी अगर उनकी कोई अपेक्षा है, हमें गाली दें तब भी हम उनका, उनकी मदद करेंगे। और हम ये बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि योगी जी उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर से, से हट जाएं। भले ही लोग उनका इस्तीफा मांग रहे हैं, भले ही कुछ लोग कह रहे हैं कि योगी जी को इस्तीफा दे देना चाहिए। मैं तो कहता हूं कि बड़े दिनों बाद, पहली बार देश की आज़ादी के बाद एक साधु मुख्यमंत्री हुआ है। हमारे विचारधारा के नहीं है, हमें गाली देते हैं, नो प्रॉब्लम, हमें देते रहो, हमें फर्जी सौ बार घोषित कर दो, हमें पापी घोषित कर दो, लेकिन आप संत हैं, हम संतों का आदर करते हैं और मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ ये देश ठीक रहना चाहिए।
देश के लिए, एकता के लिए क्या संदेश दें?
ये देश सबका है, हिंदू का भी है, मुसलमान का भी है, ईसाइयों का भी है। गंगा जमुनी तहजीब हमारी धरोहर है। भारत की संस्कृति क्या है? प्रेम, सद्भावना, त्याग, तपस्या। ये ऋषि मुनियों का देश है। ये भगवान श्री राम और कृष्ण का देश है, श्री कल्कि का देश है। जब भगवान का अवतार होगा तो प्रेम के अलावा है तुम भाषा के ऊपर जाते हो, हैं? अगर कोई अरबी में प्रार्थना कर रहा, तुम उससे नफरत करते हो, ये तो नहीं होगा ना। भगवान भाषा का भूखा थोड़ा ही है। अगर कुरान को संस्कृत में लिख दो तो मतलब तो नब्बे फीसदी वही है, गीता को अरबी में लिख दो, है? ये सबका देश है, देश बड़ा है, हम छोटे हैं, हमारी कोई औकात नहीं है, हमारा कोई अस्तित्व नहीं है। धर्म और राष्ट्र दोनों सलामत रहने चाहिए, तभी हमारा अस्तित्व है। ये देश ना रहेगा तो धर्म कहाँ रहेगा, बताइए ना। राष्ट्र जो है ये रहना चाहिए। और योगी जी साधु भी हैं, नेता भी हैं, ऐसे ही वो bjp के साथ हैं आज। congress की विचारधारा से मैं थोड़ा नज़दीक हूँ, या ये कहिए मैं bjp की विचारधारा से सहमत नहीं हूँ, कुछ बातों से सहमत नहीं हूँ, तो क्या मुझे फांसी दे दोगे, मुझे सूली चढ़ा दोगे, मेरी हत्या करा दोगे, मुझ पे पत्थर फेंकवाओगे, मुझे पापी कहोगे, मुझे पाखंडी कहोगे, मुझे फर्जी कहोगे?
जी।
मैं आपकी विचारधारा का नहीं हूं अगर, तो मैं गुनाहगार हो गया। आप तो मेरी विचारधारा के नहीं है। मैं तो नहीं कह रहा योगी जी को कि तुम फर्जी हो, मैं तो अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष को भी नहीं कह रहा कि तुम शराबी हो, तुम व्यभिचारी हो। यहाँ इतना ज़रूर कह रहा हूँ कि मैं, मेरी भी जांच करो, अपनी भी कराओ।
तो क्या सरकार से चाहेंगे सभी साधुओं की और इन अखाड़ा परिषद की जांच की जाए, सीबीआई जांच कराई जाए?
भारत सरकार से, उत्तर प्रदेश की सरकार से निवेदन करना चाहता हूँ कि तमाम साधुओं की मेडिकल और ब्रह्मचर्य की जांच कराई जाए और उनका ब्रह्मचर्य टेस्ट कराया जाए और उनका पुलिस वेरिफिकेशन कराया जाए, मेरा भी कराया जाए, उनका भी कराया जाए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। कौन फर्जी है कौन असली है सब पता चल जाएगा। कहने से क्या होता है।
बाबा की फर्जी लिस्ट पर आचार्य प्रमोद कृष्णम ने अपने खुलकर विचार रखे, आपने सुने होंगे। आज की खास मुलाकात में सिर्फ इतना ही। अब मिलते हैं अगली खास मुलाकात में।